Ray-Ban sunglasses versus Fastrack sunglasses. Friends, आज की इस video में मैं आपको बताऊंगा कि आपके लिए सबसे अच्छा सनग्लासेस कौन सा हो सकता है। Ray-Ban sunglasses एक यू एस ब्रांड था, लेकिन बॉसरलेम कंपनी ने नाइनटीन नाइंटी नाइन में लग्जोटिया नाम की इटालियन कंपनी को इसको सेल कर दिया है। अब ये इटली का ब्रांड है। लेकिन अगर आप फास्ट्रैक खरीदना चाहते हैं तो मैं आपको बता दूं कि ये अपना इंडियन ब्रांड है, जो टाटा ग्रुप के टाइटन कंपनी का प्रोडक्ट है। अगर आप क्वालिटी की बात करें तो रे-बैन ज्यादा अच्छी क्वालिटी देती है, एक ये बहुत ही पॉपुलर ब्रांड है। लेकिन अगर आप फास्ट्रैक भी यूज करते हैं तो इसकी क्वालिटी भी खास कम नहीं है, बहुत ही अच्छी क्वालिटी देती है और साथ ही साथ बहुत सारे स्टाइल और पैटर्न आपको फास्ट्रैक में देखने को मिल जाती है। फ्रेंड्स, अगर आप पावर ग्लासेस या पावर फ्रेम के बारे में सोच रहे हैं और रे-बैन में लेना चाहते हैं तो पहले ऐसा ऑप्शन नहीं था, यानी कि पावर के ग्लासेस ray-Ban फ्रेम नहीं आते थे, लेकिन अब जो है ray-Ban में पावर ग्लासेस भी आ रहे हैं। लेकिन शुरू से फास्ट्रैक के पावर ग्लासेस और सन ग्लासेस मार्केट में अवेलेबल है। ray-Ban जिसका एविएटर मॉडल सबसे ज्यादा पॉपुलर है और ये ग्लास यूज करते हैं, यानी कि जो ग्रीन ग्लास होते हैं वो ray-Ban में आपको मिलते हैं। लेकिन अगर आप फास्ट्रैक के बारे में सोच रहे हैं तो इसमें ज्यादातर प्लास्टिक यानी कि फाइबर के लेंसेस रहते हैं। ray-Ban sunglasses थोड़े हैवी होते हैं क्योंकि उसमें ग्लास और प्योर मेटल का यूज किया जाता है। फास्ट्रैक अगर आप यूज करते हैं तो इसमें प्लास्टिक मटेरियल होता है, इसलिए ये लाइट वेट हो सकते हैं। अब सबसे मेन पॉइंट आता है प्राइस की, यानी कि अगर आप ray-Ban खरीदना चाहते हैं तो इसकी स्टार्टिंग प्राइस होती है साढ़े तीन हजार रुपए से। वहीं पर अगर आप इसके पावर वाले फ्रेम खरीदना चाहते हैं तो स्टार्टिंग प्राइस पच्चीस सौ रुपए से शुरू होती है। लेकिन वहीं पर अगर आप फास्ट्रैक के फ्रेम खरीदना चाहते हैं यानी कि सनग्लासेस खरीदना चाहते हैं तो एट हंड्रेड से स्टार्ट होती है। वहीं पर अगर आप पावर के फ्रेम खरीदना चाहते हैं तो ये सेवन फिफ्टी से स्टार्ट होती है। तो आपको इन दोनों ब्रांड में सबसे अच्छा कौन सा लगा कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताइएगा। video अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, चैनल में पहली बार आए तो सब्सक्राइब भी कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट video पे, बाय।